बड़ी खबर बिजनोर से बिजनोर के धामपुर पुलिस ने रिशी केस से अपरण कर लाए जा रहे 13 साल के बच्चे और अपरण करता को ग्रफतार कर लिया है इस बच्चे को छोड़ने के लिए 15 लाग रुपए की फ्रोती मांगी गई थी जिसमें 13 लाग रुपए देना तै हो गए थे अपरण की घटना का मुकदमा उत्रांचल के रिशी के इस थाने में अपरण बच्चे के पिता द्वारा लिखा गया था और जिसकी जौच रिशी के इस पुलिस द्वारा की जा रही थी पुलिस अधिक्षक डॉक्टर धरमवीर सिंग के नुसार आज सवेर करीब 11 बजे भूबनेश कुमार पुत्र गोपाल कश्न कुकरेती भट्टु वाला रिशी के इस निवासी अपने घर से गायव हो गया था कुछ समय बाद भोला नाम के एक युवक द्वारा फोन कर उसके पिता से पंदर लाह रुपय की फ्रोती मांगी गई थी पिता युवक की लोकेशन बिजनौर के धांपूर छेत से आई थी जहांपर रिशी केस पुलिस ने बिजनौर पुलिस से संपर्क करते हुए पूरे जानकारी दी तो अलर्ट धांपूर पुलिस ने तुरंट चेकिंग अभ्यान चलाते हुए अपरन करने वाले भोला और पूश्ताच की गई बच्चा सकुशल बरामद हो गया है पकड़े गए अपरन करता से पुलिस द्वारा पूश्ताच की जा रही है और रिशी केस पुलिस को भी सूचित कर दिया गया है पकड़ा गया अपरन करता बिहार का रहने वाला है जो रिशी केस में घरों में कर रही है इससे अभी पूस्ता जारी है धामपुर से हमारे समवादाता दिनिश्कुमार पजापति की आखास ख़बर इसी केस में आज धोनेस नाम के एक लड़के का जो जिसकी उम्र 13 वर्ष ती कुछ लोगों ने अपरण किया था उसके पिता एम्स में सुपरवाजर है गोपाल की उपरेटी अपरण करके जब लोग वहाँ से खरार हुए वहाँ की स्वाट सर्विलांश तीम ने बिजनोर की टीम से संपर किया वारता हुई उन्होंने कहा कि 15 लाख रुपए की शुर्वती मांगी गई है लोकेशन ट्रेस किया रहा था धामपुर पुलिस को निर्दिश किया जा वहाँ के सच्चो स्वाथ और शियो साहब ने घेरा बंदी करके फोर हुलर गाड़ी से बस से एक अभिक्त को मैं लड़के को भ्योनेश को मरामत किया है पूस्ताज की जा रही है यह ज्यात हुआ है कि जो पकड़ा जया लड़का है यह बिहार का रहने वाला है छत वरुप से इसे बहला पुचला करके ले गया ले जा रहा था इसी दौर इसके साथ से उन्हें 15 लाफ रुपए की मांग दिया था है सब्कूर घटना करम का पूस्ताज के बाद अन्विवनक प्रसुत किया जाएगा पिजनाओर की सभी ताज़ा खबरों से जड़े रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को बेल आइकन पर क्लिक कर सब्सक्राइब करें